इसी तरह से दोस्तों अगर आपको नेक्स्ट स्लाइड में जाना है तो दोस्तों आप एंटर प्रेस करेंगे तो आप नेक्स्ट स्लाइड में आ जाएंगे। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे ये सारी चीज़ें वैसा ही दिखाई देगा जैसे पहले स्लाइड में दिखाया गया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है प्रश्न देखने को मिलेंगे, तो इस तरह से यहाँ पे आपका प्रश्न आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन शो कराना है तो दोस्तों आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन शो हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ऑप्शन पढ़ के सुना सकते हैं कि ये ये आपको ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो चलिए अब काउंटडाउन टाइमर स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे टाइमर स्टार्ट हो जाता है। और उसके बाद दोस्तों आपको सही आंसर शो कराना है तो दोस्तों आप जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो इसका जो भी सही आंसर होगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप स्लाइड को प्ले करेंगे और आप इस तरह से आप इसे एक्सप्लेन करेंगे और इसे दोस्तों आप as a M P four video में रिकॉर्ड कर सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप KBC TV show जैसा क्विज गेम वीडियो कैसे बना सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपने kaun banega crorepati का नाम तो जरूर ही सुना होगा। kaun banega crorepati टीवी शो दोस्तों बहुत ही पॉपुलर है और उसमें जो क्विज शो कराए जाते हैं उस तरह से दोस्तों आप भी अपने YouTube चैनल के लिए वीडियो बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिए तो मैं आपको सभी चीज़ें बारीकी से समझा दूंगा ताकि आप आसानी से जो है KBC TV show जैसा अपना क्विज गेम वीडियो बना सकें। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना youtube चैनल EdTech Mitra. तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पे क्लिक करके इस जिप फाइल को डाउनलोड कर लेंगे। इस जिप फाइल को डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप इस पर राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सट्रैक्ट फाइल, आप इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको ओके कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ओके करेंगे उसके बाद आप अपने कंप्यूटर को रिफ्रेश कर सकते हैं और उसके बाद दोस्तों आपको इसी नाम से जो है एक फोल्डर आपके डेस्कटॉप पे मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आप डबल क्लिक करके दोस्तों आप इस फोल्डर के अंदर जाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दो पीपीटी देखने को मिलेगा। आपको दोस्तों मैं यहाँ से इसका व्यू बढ़ा करके मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दो पीपीटी टेम्पलेट मिलेंगे, ठीक है। वाली पीपीटी अगर आप चाहते हैं तो दोस्तों आप ये पीपीटी यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि नहीं, जब हम एंटर प्रेस करें तब जा करके क्वेश्चन आए, एंटर प्रेस करें तब इसका ऑप्शन आए, एंटर प्रेस करें तब टाइमर चले, तो दोस्तों आप ये वाला टेम्पलेट यूज कर सकते हैं। अब ये टेम्पलेट यूज करना कितना आसान है ये भी दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ बता देता हूँ। तो दोस्तों मैं इस टेम्पलेट पे डबल क्लिक करके इसे मैं पहले ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही दोस्तों आप इस टेम्पलेट को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको दिखेगा, ठीक है।
उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है न्यू स्लाइड, आप न्यू स्लाइड पे क्लिक करके यहाँ से आप स्लाइड ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने एक स्लाइड ले लिया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने ये एक स्लाइड ले लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है कि दोस्तों यहाँ अपना प्रश्न लिखें, यहाँ पे दोस्तों आपको अपना प्रश्न कॉपी पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों यहाँ से मैं वेबसाइट पे आता हूँ और यहाँ से दोस्तों मैं प्रश्न को सेलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेता हूँ, अल्ट टैब दबा करके दोस्तों मैं पावर पॉइंट में आ जाता हूँ और कंट्रोल we से दोस्तों यहाँ पे मैं क्वेश्चन को पेस्ट कर लेता हूँ, बैक स्पेस से दोस्तों मैं इसे एडजस्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें ऑप्शन कॉपी पेस्ट करना है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे दोस्तों मैं कैप्स लॉक करके उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैपिटल में ए लिख लूंगा, यानी ए ऑप्शन, उसके बाद स्पेस दे दूंगा, एल टैब दबा करके दोस्तों मैं वेबसाइट पे आऊंगा और यहाँ से दोस्तों मैं ऑप्शन को सेलेक्ट करूंगा, कॉपी करूंगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ मैं इसे पेस्ट कर दूंगा, बैक स्पेस से मैं इसे सही जगह पे एडजस्ट कर लूंगा। इसी तरह से दोस्तों मैं बी ऑप्शन को भी कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। इसी तरह से दोस्तों मैं सी ऑप्शन को भी कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और इसी तरह से दोस्तों मैं डी ऑप्शन को भी कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों आपको इसमें अपने सवाल को कॉपी पेस्ट कर लेना है, इससे ज़्यादा आपको इसमें दोस्तों कुछ भी नहीं करना है। और इतना करने के बाद दोस्तों आपका स्लाइड रेडी हो जाता है। अब दोस्तों इसमें आपको बताना है कि इसका सही आंसर कौन सा है। तो इसका सही आंसर कौन सा है दोस्तों, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ। तो इसका दोस्तों सही आंसर है सी मंदोदरी, ठीक है। तो दोस्तों मैं पीपीटी में आता हूँ। अब यहाँ दोस्तों हमें इसे ग्रीन करना है। ग्रीन करने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, ये जो आप एक पिक्चर प्लेस होल्डर दिख रहे हैं, यहाँ आप बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप उसी फोल्डर में आएंगे जो आपने मेरे लिंक से डाउनलोड किया है, ठीक है। आप उस फोल्डर में आएंगे और यहाँ पे दोस्तों आपको एक ग्रीन कलर का जो है एक बटन मिलेगा, आप इसे सेलेक्ट करेंगे और इसे दोस्तों आप यहाँ इंसर्ट करा लेंगे कुछ इस तरह से। उसके बाद दोस्तों इसका सही आंसर कौन सा है, सी है। तो दोस्तों मैं इस पिक्चर को पकड़ के क्या करूंगा, सी ऑप्शन पे लेकर के यहाँ पे इसे रख दूंगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। और यहाँ पे रखने के बाद दोस्तों इस पे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको सेंड टू बैक कर देना है, बस आपका स्लाइड तैयार हो जाएगा। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे आपको दूसरा स्लाइड लेना है। तो दोस्तों आप यहाँ न्यू स्लाइड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ यहाँ पे दोस्तों दूसरा स्लाइड आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पे आपको प्रश्न लिखने हैं, यहाँ पे आपको ऑप्शन लिखने हैं और यहाँ पे दोस्तों आपको सही आंसर के लिए इमेज इंसर्ट करा लेनी है और जो दोस्तों सही आंसर होगा वहाँ पे आप इसे रख लेंगे। और यहाँ रखने के बाद दोस्तों आप क्या करेंगे, इस पर राइट क्लिक करेंगे और सेंड टू बैक कर देंगे। इतना ही दोस्तों आपको मेहनत करना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपका स्लाइड तैयार हो जाएगा, यानी आपका पीपीटी तैयार हो जाएगा। पीपीटी तैयार होने के बाद दोस्तों अब बात आता है कि इसे हम एज ए वीडियो फॉर्मेट में कैसे रिकॉर्ड करें। तो दोस्तों पीपीटी से वीडियो फॉर्मेट में कैसे रिकॉर्ड करते हैं, इस पे मैंने वीडियो बना रखा है। तो दोस्तों आप कोई भी एक ट्यूटोरियल देख लेंगे तो आप इसे पीपीटी से एज ए वीडियो फॉर्मेट में रिकॉर्ड कर पाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों प्रीव्यू देखने के लिए, इसे प्ले करने के लिए, यानी पीपीटी को प्ले करने के लिए दोस्तों आप स्लाइड शो पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों फ्रॉम बिगिनिंग पे क्लिक करके इसे प्ले कर लेंगे। तो चलिए मैं क्लिक कर देता हूं। तो कुछ इस तो दोस्तों कुछ इस तरह से आपका स्लाइड आएगा और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये सभी चीज़ें आएगी, ठीक है। ये हर एक स्लाइड में दोस्तों आपको देखने को मिलेगा। इस तरह से दोस्तों ये सभी चीज़ें आपको हर एक स्लाइड में देखने को मिलेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपका प्रश्न आएगा। उसके बाद दोस्तों आप जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों इसका ऑप्शन आ जाएगा। ऑप्शन आने के बाद दोस्तों आप इसे पढ़ के एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये जो है आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। उसके बाद दोस्तों आप जैसे एंटर प्रेस करेंगे, यानी कि आप अपने ऑडियंस को कह सकते हैं कि चलिए अब टाइमर स्टार्ट होता है। तो दोस्तों जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ये टाइमर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। टाइमर स्टार्ट होने के बाद दोस्तों अब जब आपको आंसर बताना हो तो दोस्तों आप जैसे फिर एंटर प्रेस करेंगे तो इसका जो भी सही आंसर होगा वो यहाँ पे ग्रीन हो जाएगा। इसी तरह से दोस्तों अगर आपको नेक्स्ट स्लाइड में जाना है तो दोस्तों आप एंटर प्रेस करेंगे तो आप नेक्स्ट स्लाइड में आ जाएंगे। फिर दोस्तों आपको यहाँ पे ये सारी चीजें वैसा ही दिखाई देगा जैसे पहले स्लाइड में दिखाया गया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको जो है प्रश्न देखने को मिलेंगे, तो इस तरह से यहाँ पे आपका प्रश्न आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको ऑप्शन शो कराना है तो दोस्तों आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन शो हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप ऑप्शन पढ़ के सुना सकते हैं कि ये ये आपको ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। तो चलिए अब काउंटडाउन टाइमर स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जैसे आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे टाइमर स्टार्ट हो जाता है। और उसके बाद दोस्तों आपको सही आंसर शो कराना है तो दोस्तों आप जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो इसका जो भी सही आंसर होगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप स्लाइड को प्ले करेंगे और आप इस तरह से आप इसे एक्सप्लेन करेंगे और इसे दोस्तों आप as a M P four video में रिकॉर्ड कर सकते हैं। रिकॉर्ड करने के बाद दोस्तों आप इसे एम पी फोर वीडियो बना लेंगे। उसके बाद दोस्तों आप इसे यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इंटरेस्टिंग टेम्पलेट आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो आशा करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अगर हमारे EdTech Mitra चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। तो चलिए दोस्तों मिलता हूँ फिर नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।